Hello दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं नाइन्थ ऑफ दिसंबर की क्लास। टाइटल है winning formula. What does it mean? Winning formula, जीत का सूत्र। और जीत का सूत्र किसके बारे में है? तो बीजेपी ने अभी हाल ही में जो चुनाव का रिजल्ट आया है उसमें गुजरात में बहुत बड़े मार्जिन से जीत प्राप्त की है, उसको लेकर एडिटोरियल लिखा गया है। हिमाचल में हालांकि इन्होंने जीत प्राप्त नहीं की, कांग्रेस ने लीड किया है, तो उसी का विश्लेषण इसमें आपको देखने को मिलेगा। काफी सारे वर्ड्स सीखने को जरूर मिलेंगे। कौन सा एडिटोरियल पढ़ने वाले हो, कैसे वर्ड्स मिलने वाले हैं, ये सब जानना चाहते हो तो आपको टेलीग्राम चैनल को डाउनलोड, टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाना है। Ashish Classes के नाम से है, सीधा सर्च करिएगा तो भी मिल जाएगा, या फिर टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, साथ ही Instagram का भी लिंक मिलेगा, वहां पर आप जुड़ें। यहां पे आपको सूचना मिलेगी कि कौन सा एडिटोरियल पढ़ेंगे, कौन सी वोकैब आपको मिलेगी। विनिंग फॉर्मूला मतलब है जीत का सूत्र। The Bharatiya Janata Party victory, Bharatiya Janata Party की जीत कहां पर? गुजरात में। एक्लिप्सेज पहला वर्ड, मैंने जैसा कि कहा बहुत सारे वर्ड मिलेंगे, तो पहला वर्ड है एक्लिप्स। एक्लिप्स का मतलब होता है आउटशाइन, या फिर आप इसे कहेंगे क्या, इसे कहेंगे ओवर शेडो। एक वर्ड दे रखा है ये वाला, ये दोनों ही सेम वर्ड्स हैं। आउटशाइन कह दीजिए, एक्सेल कह दीजिए, सरपास कह दीजिए, आगे निकल जाना, ठीक है। तो भारतीय जनता पार्टी की जीत कहां पर? गुजरात में। एक्लिप्सेज इट्स लॉस मतलब ये जो जीत है वो जो इसका नुकसान हुआ है ना, उससे भी कहीं आगे निकल गई है। नुकसान इसे कहां पहुंचा है? हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में सरकार बनाएगी कांग्रेस, वहां ये जीत प्राप्त नहीं कर पाई, लीडिंग पार्टी नहीं बन पाई, तो उस नुकसान से ज्यादा यहां पे ये जीत मायने रखती है। कैसे वो समझाया है। Not only in Gujarat, not only is Gujarat a bigger state, ना केवल गुजरात कहीं ज्यादा बड़ा राज्य है हिमाचल की तुलना में, but the scale of party sweep in the western state, जो पैमाना है, स्केल है पार्टी के स्वीप का, स्वीप का मतलब जो इसने सफाया किया है, जो जीत प्राप्त की बहुत बड़े मार्जिन से, वेस्टर्न स्टेट का मतलब पश्चिमी राज्य, पश्चिमी दिशा में पड़ता है। ये नक्शा अगर आप देखेंगे, also overshadows its narrow loss in the hill state. Hill state कहा गया है पहाड़ी राज्य हिमाचल को। नैरो लॉस का मतलब कम मार्जिन से ये हारी है पार्टी, इसको ये ओवरशैडो करता है। ओवरशैडो का मतलब वही एक्लिप्स है कि कहीं ज्यादा ये चीज इंपॉर्टेंस रखती है। सब्जेक्ट है विक्ट्री, वर्ब दे रखी है एक्लिप्स, गुजरात है, इसकी वर्ब इज है। अब आप कहें कि सर ये पहले कैसे आ गई वर्ब, तो इसका कारण ये है कि नॉट ओनली से स्टार्ट है। अब आप कहोगे कि नॉट ओनली से स्टार्ट कैसे है, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये साइन, इसे आप कॉलन के नाम से जानते हैं, ये पंक्चुएशन मार्क्स में आता है कॉलन, ठीक है। तो यहाँ इसने एंड किया, समझाने के लिए कॉलन लगाया है, पूरा डिस्क्राइब करने के लिए कि कैसे हिमाचल प्रदेश में मिली हार से ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है गुजरात में मिली जीत बीजेपी के लिए। तो ना केवल, नॉट ओनली से जब स्टार्ट करते हो सेंटेंस, कुछ नेगेटिव एडवर्ब्स होते हैं, नॉट ओनली है, वैसे ही नेवर भी होता है, नोर भी होता है, है ना। ऐसे ही आप अंडर नो सर्कमस्टेंसेस भी देख सकते हो, नो सूनर भी देख सकते हो, हार्डली स्केर्सली भी देख सकते हो। तो इनसे जब स्टार्ट होता है तो आपको इन्वर्जन लगाना होता है। इन्वर्जन का मतलब वर्ब है, अपने सब्जेक्ट से पहले आती है। तो ना केवल गुजरात एक कहीं बड़ा राज्य है, बिगर का मतलब कहीं ज़्यादा बड़ा राज्य है, बल्कि ये जो स्केल है पार्टी के स्वीप का, जो यहाँ पे कहें कि जो स्तर है पार्टी ने जो स्वीप किया है वेस्टर्न स्टेट में, वो इसका जो नैरो लॉस रहा है, बहुत कम मार्जिन से जो नुकसान हुआ है, हारी है पार्टी हिल स्टेट में, हिमाचल प्रदेश में, उसको ये स्केल ओवरशैडो करता है। स्केल की वर्ब है ओवरशैडो, राइट। इसके बाद देखिए फॉर द कांग्रेस, कांग्रेस के लिए अगर बात करें तो जो भी नेशनल पार्टी होती हैं, राष्ट्रीय पार्टी होती हैं, उनसे पहले द का प्रयोग हम करते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी से पहले द है, कांग्रेस से पहले द है। तो कांग्रेस है उसके लिए इसकी जो जीत है हिमाचल प्रदेश में is meagre. Meagre का मतलब नोट कर लीजिए, इसका मतलब लिटिल होता है या फिर स्मॉल होता है, और या फिर इसे कहेंगे स्कैंट या स्कैंटी, कम, अल्प, थोड़ा। कॉन्सोलेशन का मतलब होता है कंफर्ट, तसल्ली को बोलते हैं, सांत्वना को बोलते हैं। अगेंस्ट द बैकड्रॉप, बैकड्रॉप का पृष्ठभूमि, ऑफ इट्स डेसिमेशन, डेसिमेशन का मतलब है डिस्ट्रैक्शन, विनाश को बोलते हैं। इन गुजरात, तो कह रहा है कि भाई, आ, इसकी जो जीत रही हिमाचल प्रदेश में वो मीगर कॉन्सोलेशन है, मतलब एक थोड़ा बहुत एक कह सकते हो कि सांत्वना है। किसको देखते हुए, इस संदर्भ को देखते हुए, इस पृष्ठभूमि को देखते हुए कि गुजरात में तो इसकी तबाही सी मच गई, गुजरात में तो इनके पास सीटें ना के बराबर आई, सत्रह सीटें ही केवल मिली इनको। वेयर, जहां, ये किसके लिए आ गया, गुजरात के लिए, जहां इसने, इट आ रहा है कांग्रेस के लिए, had to be content, content का मतलब होता है सेटिस्फाइड, कंटेंट एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब है सेटिस्फाइड। और याद रखेंगे चाहे कंटेंट हो, चाहे सेटिस्फाइड हो, चाहे ग्रेटिफाइड हो, कंटेंट हो या सेटिस्फाइड हो या ग्रेटिफाइड हो, या फिर चाहे, चाहे प्लीज्ड हो, इन सब के साथ में विद का प्रयोग किया जाता है। इन सब के साथ में क्या प्रयोग करोगे, विद लगाओगे, ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो जहां, कहां पे, गुजरात में इसको संतुष्ट होना पड़ा, किसके साथ, कि एक सौ बयासी असेंबली सीट्स थी, विधानसभा सीटों की संख्या एक सौ बयासी थी गुजरात में, इसको मिली केवल सत्रह। एज कंपेयर टू, किसके कंपैरिजन में, सतहत्तर सीटें मिली थी दो हज़ार सत्रह के अंदर, सत्रह से अगर कंपेयर करोगे तो वहां पे सतहत्तर सीटें मिली थी। कंपेयर के साथ में टू भी लगा सकते हो, कंपेयर के साथ में विद भी लगा सकते हो। टू तब लगता है जब समान चीजों को कंपेयर करने की बात हो, विद तब लगता है जब असमान चीजों को कंपेयर करने की बात हो, ठीक है। अच्छा, फिर समझ लीजिएगा, जो नया वाक्य हमने स्टार्ट किया उसके लिए इट्स विक्ट्री है, ये सब्जेक्ट था। इट्स यहाँ पे पजेसिव एडजेक्टिव कांग्रेस के लिए आया है और पजेसिव एडजेक्टिव के बाद वाला शब्द हमेशा नाउन होगा, तो विक्ट्री नाउन है। इसकी वर्ब तो है इज। फिर सब्जेक्ट है इट, इसकी वर्ब है हेड, ठीक है। और बाकी कंटेंट विद आया, कैसे आया समझाई दिया मैंने आपको। मीगर का मतलब अल्प होता है, कम होता है, कंसोलेशन का कंफर्ट होता है, कंसोलेशन नाउन है क्योंकि टी आई ओ एन से एंड they रखा है। बाकी कुछ इसमें नहीं था, सब चीज़ें हमने डिस्कस की और मैंने बताता ही रहता हूं, मैं कल वाले सेशन में भी डिस्कस किया था, जब आप ईयर की बात करते हो, वर्ष की बात करते हो और पर्टिकुलरली उसी ईयर की बात करते हो तो इन लगता है, तो यहाँ पे इनका प्रयोग है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। दूसरे की तरफ बढ़ते हैं, सेकंड स्लाइड में क्या है, with another, another five year term. अब कह रहा है कि अब एक बार और पांच सालों का जो टर्म होता है वो मिल गया है, तो बीजेपी जो है वो रूल करेगी गुजरात को बत्तीस सालों तक। सत्ताईस साल तक रूल कर लिया था, अब पांच साल और सत्ता में आ गई है तो बत्तीस साल तक लगातार शासन करेगी गुजरात पर। और लगभग मैचिंग, मतलब ये लगभग बराबर आ चुकी है लेफ्ट फ्रंट के, वाम मोर्चा के, जो चौंतीस साल तक शासन करके गया है वेस्ट बंगाल में, दैट एंडेड। और ये जो, ये जो शासन था ना, ये जो रूल था, इसका अंत हुआ कहां, कब हुआ, दो हज़ार ग्यारह में। सब्जेक्ट है बीजेपी, वर्ब है विल रूल, सब्जेक्ट है दैट, मतलब दैट रिलेटिव प्रोनाउन है, अपने एंटेसिडेंट को जोड़ेगा, एंटेसिडेंट यहाँ पे रूल है, वेस्ट बंगाल नहीं है, वेस्ट बंगाल तो प्रेपोजिशन लग के लगा है, तो इसको रूल को कहेंगे, तो ये शासन है उसका अंत हुआ दो हज़ार ग्यारह में। अभी मैंने कहा कि जब आप वर्ष की बात करते हो और पर्टिकुलरली उसी वर्ष की बात करते हो तो इन लगता है, तो यहाँ पे इनका प्रयोग है, ठीक है। बीजेपी से पहले दै क्यों है बताइए था। द बीजेपी इंक्रीज्ड, बीजेपी की वर्ब है वो इंक्रीज है, बीजेपी ने बढ़ाया अपना वोट शेयर, मतलब वोट प्रतिशत बढ़ गया। पहले उनचास परसेंट वोट इसको मिले थे सत्रह के अंदर, अब की बार मिले हैं तिरपन प्रतिशत वोट। तो बहुत सिंपल सी लाइन है, बीजेपी की वर्ब इंक्रीज्ड है, इट्स पजेसिव एडजेक्टिव है, वोट शेयर इसका नाउन है, पजेसिव एडजेक्टिव का नाउन लगता है, वोट और शेयर दोनों ही नाउन है। जब दो दो नाउन अगर हो, तीन नाउन हो, एक से ज्यादा अगर नाउन हो तो उसे कंपाउंड नाउन कहा जाता है। और फ्रॉम जो है वो शुरुआती बिंदु से लगता है, तो उनचास परसेंट शुरुआती लेवल है और ये दूसरा बाद का लेवल है। तो शुरुआत के लेवल के लिए, शुरुआत की बातों के लिए टू फ्रॉम लगता है, अंत के लिए टू लगता है। तो रेंज जो है कहां से कहां तक है वो बताया है। आप फिनिश द डिस्टेंट थर्ड, अब आपसे पहले भी द लगना चाहिए, वैसे नेशनल पार्टी चूंकि अभी अब बनी है तब द लगेगा, तो यहां पे आप जो है वो उसने फिनिश किया, ये इसकी वर्ब है, a distant third in Gujarat. Distant third का मतलब है तीसरे स्थान पर आई <coughs> और गुजरात के अंदर तीसरे स्थान पर आई और बहुत दूर, डिस्टेंट का मतलब दूर रहा गैप, बीजेपी से काफी दूर रही, पांच ही सीटें इसको मिली है, तो ये तीसरे स्थान पर आई है। But it's furious foray, furious का मतलब बहुत ही भयानक, भयंकर होता है ना, ये एडजेक्टिव है, क्यों है? क्योंकि ओ यू एस दे रखा है, जिन वर्ड्स के एंड में ओ यू एस सफिक्स होता है ना, उसको आप क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कह सकते हैं। फोरे है, ये होता है आक्रमण, इसे आप अटैक कह सकते हो।
इसे आप रेड कह सकते हो, धावा या हमला कह दो। जो इसने ये एक अतिक्रमण किया है, कहिए कि ये एक घुसपैठ की है, ये इस राज्य में, राज्य कौन सा है, गुजरात, इसीलिए दय लग रहा है। तो गुजरात के अंदर जो इसकी घुसपैठ हुई है बड़े ही भयंकर तरीके से, बड़े आक्रामक तरीके से, gained it a thirteen percent vote share. अब इससे इसको तेरह प्रतिशत वोट शेयर मिला। And also national party status, और साथ साथ में ऐसा करने पर इसको राष्ट्रीय पार्टी का स्टेटस भी मिल गया। आपकी वर्ब है वो फिनिश्ड है, ठीक है। आप पूछेंगे कि आपसे पहले द क्यों नहीं है, राजनीतिक पार्टी है, तो राष्ट्रीय स्टेटस अब इसको मिला है तो द लगा पाएंगे अब इसके अंदर, अदरवाइज द का प्रयोग हम जनरली देखते हैं, आपसे पहले द का प्रयोग नहीं होता, क्षेत्रीय पार्टी बनकर रह गई थी ये, अब चूंकि ये राष्ट्रीय पार्टी है द का प्रयोग हम करते हैं। अब इसके बाद देखिए तो कह रहा है कि भाई लेकिन इसका जो फ्यूरियस फोरे है, आपने फिनिश किया, डिस्टेंट थर्ड पे आई, दूर एक मार्जिन से तीसरे स्थान पे आई है गुजरात में, लेकिन जो इसने एक हमला किया है गुजरात में, ये घुसपैठ जो की है गुजरात में, इसने इसको तेरह परसेंट वोट दिलाए और राष्ट्रीय पार्टी का स्टेटस दिलाया। आप्स एंट्री, आपका जो ये एंट्री रही गुजरात में, इसने ट्रायंगुलेटेड कर दिया, त्रिकोणीय बना दिया गुजरात के प्रतिस्पर्धा को, गुजरात के कॉन्टेस्ट को। तो गुजरात में दो पार्टियां पहले थी, बीजेपी और कांग्रेस, अब की बार इसके आने से त्रिकोणीय संघर्ष बन गया, which worked to the BJP's advantage, और इस चीज ने बीजेपी के लाभ का काम किया है। ये जो ट्रायंगुलेटेड कर दिया कॉन्टेस्ट को, इससे बीजेपी को फायदा हुआ है, कांग्रेस के वोट टूटे हैं। तो विच आ रहा है इस ट्रायंगुलेट करने के प्रोसेस के लिए, और इसकी वर्ब आ रही है वर्कड, और इस एंट्री की वर्ब है वो ट्रायंगुलेटेड है, ठीक है। तो इसमें तो कुछ वैसे ज़्यादा कोई वर्ड था नहीं, केवल फोरे एक वर्ड देखा, फोरे का मतलब अटैक या रेड है। आगे देखिए, द बीजेपी मेड इनरोड, ये जो मेक इनरोड है इसका मतलब भी वही होता है जो फोरे होता है। मेक इनरोड का मतलब है एनक्रोच करना, अतिक्रमण करना, सेंध लगाना या घुसपैठ करना, ये मान लो। तो बीजेपी ने यहाँ पे ट्राइबल रीजन्स जो हैं, जो आदिवासी क्षेत्र हैं, वहां पर घुसपैठ की कहें, वहां पर भी प्रभाव इसने जमाया। एंड रूरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज, और जो ग्रामीण निर्वाचन क्षेत्र है वहां पे अपना प्रभाव जमाया। विच कॉन्स्टिट्यूटेड, विच आ रहा है इन इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज के लिए, ये वो निर्वाचन क्षेत्र थे जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूट किया। कॉन्स्टिट्यूट का मतलब होता है बनाना, फॉर्म करना, क्रिएट करना। पैचेज, पैचेज का मतलब छोटे-छोटे हिस्से। ऑफ द कांग्रेस स्ट्रेंथ, भी कांग्रेस की ताकत किससे थी? आदिवासी क्षेत्रों में जो वोटर्स थे उससे थी, ग्रामीण निर्वाचन क्षेत्र थे वो ताकत थी, वो ज़्यादा वोट देते थे कांग्रेस को। लेकिन अब की बार बीजेपी ने वहां भी सेंध लगा दी तो वो वोट भी बीजेपी के पास आ गए। आफ्टर आप जेनरस प्रॉमिस, किसके बाद? आप जो पार्टी है उसने बड़े उदारवादी तरीके से, जेनरस का मतलब होता है काइंड, उदार, कंपैशनेट, तो आपने बड़े उदारवादी ढंग से जो वादे किए, किस चीज़ के? वेलफेयर स्कीम्स के, मतलब ऐसी योजनाओं के वादे कर दिए, फ्री बिजली मिलेगी, फ्री पानी मिलेगा, आपने सुना ही होगा। तो इनके कारण यहाँ पे सक्सीडेड, ये जो स्कीम है ये सफल हुई किसमें? सीडिंग। सीड का मतलब है बीज बोना, प्लांट करना, स्थापित करना, ये सीड यहाँ पे क्रिया है। प्रेपोजिशन के बाद में जो वर्ब लगती है वो आईएनजी फॉर्म में आती है, तो सीडिंग लगा हुआ है। तो ये यहाँ पे सफलता मिली है किस चीज में? कि a new kind of class politics in the state, कि राज-, यहाँ पे राज्य के अंदर एक नए प्रकार की पॉलिटिक्स देखने को मिली है। ये आपने एक बीज रोपित कर दिया है वहां पे। समझिए फिर से, बीजेपी की वर्ब है वो मेड है, विच रिलेटिव प्रोनाउन है, कॉन्स्टिट्यूएंसीज के लिए है, इसकी वर्ब कॉन्स्टिट्यूटेड है। जेनरस प्रॉमिस की वर्ब जो है वो सक्सीडेड है, और सीडिंग का मतलब प्लांट करना है, स्थापित करना है, बीज बोना है कह सकते हो। जेनरस एडजेक्टिव होता है क्योंकि ओ यू एस लास्ट में दे रखा है, जेनरस का मतलब दयालु है, है ना, उदारता है। तो बीजेपी ने यहाँ पे सेंध लगाई है ट्राइबल रीजन्स में, रूरल, रूरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, जिसने की जो कांग्रेस की स्ट्रेंथ है उसके पैचेस को कॉन्स्टिट्यूट किया हुआ था, बनाए हुए था। और कह रहा है कि आपने यहाँ पे उदारतापूर्ण कुछ वादे किए वेलफेयर स्कीम्स के, उन वादों से क्या हुआ, यहाँ पे नई प्रकार की पॉलिटिक्स जो है स्टेट के अंदर वो सीड हुई है, बीज उसका बोया गया है। It was prime minister Narendra Modi, it की वर्ब वॉज है, प्राइम मिनिस्टर से पहले द लग सकता था, ये हमने कल भी डिस्कस किया था। क्यों नहीं है? क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के साथ में प्राइम मिनिस्टर का नाम है, तो जो व्यक्ति अज्यूम करता है पोस्ट को, बेयर करता है पोस्ट को, उससे पहले अगर नाम दे रखा हो उसके साथ में, तो फिर आप उससे पहले द नहीं लगाते, अगर नाम नहीं होता तो यहाँ द लगाते। और इट जब शुरू में आता है तो ये एम्फेटिक वे में आता है, जोड़ देने के लिए आता है, तो ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ही रहे जिन्होंने कि अभियान को लीड किया, चुनावी अभियान को ऑल द वे पूरी तरीके से बीजेपी के लिए। और उनकी जो पॉपुलैरिटी थी, उनकी जो लोकप्रियता थी, which was unlinked to the performance of the state government. Unlinked का मतलब जुड़ी हुई नहीं थी, लिंक्ड होती जुड़ी हुई होती, अनलिंक्ड थी वो जुड़ी हुई नहीं थी। तो जो राज्य सरकार ने काम किया था गुजरात के अंदर, वो मतलब एक्चुअल में, अ, इतना बेहतर नहीं था जितनी कि मोदी जी की लोकप्रियता है, ठीक है। हेल्प्ड पावर, अब उनकी लोकप्रियता ने क्या किया, पावर द बीजेपी, बीजेपी को शक्ति प्रदान की और बीजेपी इससे क्या हुआ, ऐतिहासिक जीत प्राप्त कर पाई। इट की वर्ब है वॉज है, विच आ रहा है उनकी पॉपुलैरिटी के लिए आ रहा है, वर्ब इसकी हेल्प है, और हेल्प को मैंने इसलिए यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है कि हेल्प के साथ दो सिचुएशन बनती है, या तो सीधा बेस फॉर्म लगता है या फिर टू के साथ बेस फॉर्म लगता है। या तो लगाएंगे सीधा बेस फॉर्म या फिर लगाएंगे टू के साथ बेस फॉर्म, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे पावर दे रखा है, वो इसकी सीधे बेस फॉर्म लग रही है। तो कह रहा है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ही वो थे जिन्होंने कि अभियान को पूरी तरीके से लीड किया, चुनावी अभियान को बीजेपी के लिए, और उनकी लोकप्रियता जो थी उस लोकप्रियता ने स्टेट गवर्नमेंट के साथ, मतलब जो उनकी परफॉर्मेंस रही है राज्य सरकार की, उससे अनलिंक्ड थी, उनकी लोकप्रियता कहीं ज़्यादा थी, स्टेट गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस थोड़ी कम थी, लेकिन उनकी लोकप्रियता ने बीजेपी को पहुंचा दिया ऐतिहासिक जीत तक। ये इसका ट्रांसलेशन है, ठीक है। The Himachal Pradesh outcome, outcome का मतलब होता है रिजल्ट। मैंने कहा कि आज के एडिटोरियल में बहुत सारे वर्ड देखने को मिलेंगे आपको, तो वर्ड्स लिखते जाओ आप, बहुत सारे वर्ड्स हैं। रिजल्ट को बोलते हैं बीजेपी, जो हिमाचल प्रदेश का रिजल्ट रहा इज इंस्ट्रक्टिव। इंस्ट्रक्टिव का मतलब ये यहाँ पे समझाता है, दिखाता है, ये एक संकेत करता है किस तरफ, ऑफ द लेटेंट। लेटेंट का मतलब होता है हिडन, या फिर कह सकते हो कंसील्ड। कंसील्ड या हिडन को बोलते हैं, छिपे हुए को बोलते हैं लेटेंट। एंटी इनकम्बेंसी का मतलब होता है जो सत्ता में पार्टी है उसके खिलाफ माहौल, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश का जो रिजल्ट है वो यहाँ पे दिखाता है कि एंटी इनकम्बेंसी, छिपी हुई एंटी इनकम्बेंसी माहौल था जो बीजेपी यहाँ पे फेस कर रही है, बीजेपी की वह फेसेज है। And the opposition's occasional capacity, और कह रहा है कि जो विपक्ष खेमा है वो कई बार, ओकेजनल मतलब कभी कभार ऐसा होता है कि उसमें क्षमता विकसित हो जाती है कि वो जब कोई एंटी इनकम्बेंसी माहौल होता है तो उसको भुना लेता है। हार्नेस का मतलब है यूज करना या यूटिलाइज करना, उपयोग करना, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है हार्नेस, आ सकता है परीक्षा में, याद रखिएगा। तो कह रहा है कि हिमाचल प्रदेश का आउटकम है, इसकी वर्ब तो हो गई इज, तो हिमाचल प्रदेश का आउटकम है वो यहाँ पे संकेत करता है, इंस्ट्रक्ट करता है, समझाता है कि भाई यहाँ पे छिपी हुई एंटी इनकम्बेंसी थी, एक ऐसा माहौल था जो बिल्कुल उजागर तो नहीं हुआ, लेकिन कहीं ना कहीं बीजेपी के खिलाफ माहौल बना हुआ था जो बीजेपी फेस कर रही है। और जो विपक्षी खेमा है वो कई बार अपनी क्षमता जाहिर करता है कि इस प्रकार की जो एंटी इनकम्बेंसी माहौल है उसके लिए इट आ रहा है कि वो इसका उपयोग कर लेती है। The Congress ran a sedate campaign. Sedate का मतलब होता है काम एंड रिलैक्स्ड, बहुत ही शांति से, बहुत ही धीमा। तो कह रहा है कि कांग्रेस ने क्या किया, दोनों ही राज्य में बड़े ही साधारण तरीके से, बड़े ही शांत तरीके से, अग्रेशन नहीं दिखाया, आक्रामकता नहीं दिखाई, दोनों ही राज्य मतलब हिमाचल और गुजरात में इन्होंने कैंपेन चलाया, अभियान चलाया, ठीक है। इन गुजरात, गुजरात में क्या हुआ, it did not work at all for the party, it आ रहा है कांग्रेस के लिए। गुजरात में तो इसने काम किया ही नहीं पार्टी के लिए, बट इन हिमाचल प्रदेश, लेकिन हिमाचल प्रदेश में इसने किया। कारण क्या था? कारण ये था एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर, क्योंकि वहां पे हिमाचल में इसके खिलाफ माहौल बना हुआ था, ठीक है। कहने का मतलब गुजरात में इस चीज ने, ये जो सीडेट कैंपेन चलाया ना, उस कैंपेन का पार्टी के लिए कुछ हुआ ही नहीं असर, बिल्कुल काम नहीं किया। लेकिन हिमाचल प्रदेश में ये फैक्टर काम कर गया क्योंकि वहां पे बीजेपी के खिलाफ माहौल बना हुआ था। इट की वर्ब है वो डिड है। इन गुजरात, गुजरात में the combined vote share of Congress and AAP, तो कांग्रेस और आपका जो कंबाइंड वोट शेयर है, जो दोनों को मिलाकर इनका वोट शेयर रहा, वो रहा लगभग इतना। होवर अराउंड का मतलब होता है इर्द गिर्द होना, नजदीक होना, मंडराना। वो लगभग 40% रहा, जो कि कांग्रेस के अकेले का जो वोट शेयर था 2017 में उससे कम है, ठीक है। दोनों ने मिला के गुजरात के अंदर जितने वोट प्राप्त किए वो कांग्रेस अकेले से भी कम था जो कांग्रेस ने 2017 के अंदर प्राप्त किया था। लेस के साथ में देन लगेगा, लेस डिग्री कंपैरेटिव है। किसकी कंपैरेटिव है? लिटिल की। लिटिल होती है पॉजिटिव, लेस होती है कंपैरेटिव डिग्री और लीस्ट होती है सुपरलेटिव डिग्री। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे देखिए, नहीं नहीं हिमाचल प्रदेश। अब हिमाचल प्रदेश की अगर बात करें तो मोदीज एक्सटेंसिव कैंपेनिंग, एक्सटेंसिव का मतलब काफी व्यापक, काफी एक्सपेंसिव कह दीजिए, E X P A N S I V E, काफी मतलब विस्तृत, काफी व्यापक। तो मोदी जी का जो एक बहुत ही विस्तृत यहां पे अभियान रहा वो एनफ नहीं था, पर्याप्त नहीं रहा, ठीक है। इन गुजरात, गुजरात में the BJP had pulled out all the stops, इसका मतलब है सारे प्रयास करके देखना, पूरी मेहनत झोंक देना, सारे प्रयास करना। गुजरात में बीजेपी ने पूरे प्रयास किए। कब? जब इसने फेस किया सेटबैक्स इन 2017, 2017 में इसको झटका लगा था। सेटबैक का मतलब क्या होता है? सेटबैक का मतलब होता है, अ, हार, डिफीट कह दो या निराशा मान लो, झटका मान लो, ठीक है। तो 2017 में एक्चुअल में दोनों के, अ, जो कॉन्टेस्ट था गुजरात में बीजेपी और कांग्रेस का, बड़े कांटे की टक्कर थी। तो बीजेपी ने यहां पे क्या किया, पूरे प्रयत्न किए। किसके बाद किए? जब इसने सेटबैक्स यहां पे फेस किए थे 2017 के अंदर। जबकि कांग्रेस जो है उसने लॉस्ट स्टीम, हैज के साथ थर्ड फॉर्म आ रही है। लूज स्टीम का मतलब होता है टू बी स्लो, धीमा पड़ जाना, उत्साह कम हो जाना, एनर्जी कम हो जाना, वो होता है लूज स्टीम। लूज की थर्ड फॉर्म है ये लॉस्ट। लूज होती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, लॉस्ट होती है वर्ब की सेकंड फॉर्म और लॉस्ट होती है थर्ड फॉर्म। अब मैं कह रहा हूं कि थर्ड फॉर्म है क्योंकि हेल्पिंग वर्ब दे रखी है, अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं होती तो इसको मैं कहता सेकंड फॉर्म है, ठीक है। तो कह रहा है कि 2017 के अंदर इसको सेटबैक्स मिले थे, जबकि कांग्रेस जो है उसने अपनी गति, अपनी उत्साह, ऊर्जा खो दी है। कब से? तब से, 17 से लेकर अब तक अगर देखें तो उस समय से इसका जो एक रहा था, एक जोश जुनून था, वो खत्म हो गया है। विद रिन्यूड विगर, विगर का मतलब होता है जील या फिर उत्साह कह दो, एंथुजियाज्म कह दो। तो एक नए विगर नाउन है और इसकी जो एडजेक्टिव है ये वाला, ये पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव है। जब ईडी फॉर्म में दे रखा हो एडजेक्टिव, मतलब थर्ड फॉर्म दे रखी हो एडजेक्टिव, वर्ब दे रखा हो, तो वर्बल एडजेक्टिव होता है। और वर्बल एडजेक्टिव का मतलब पास्ट पार्टिसिपल है, सीधा सा मतलब ये होता है। तो कह रहे हैं एक नए जोश के साथ आप will now try expanding, आप अब कोशिश करेगी एक्सपेंड करने की, एक्सपेंड का मतलब बढ़ाने की, टू न्यू टेरिटरीज की, वो अपने आप को फैलाए नए क्षेत्रों में, टेरिटरीज में। तो अब नए जोश के साथ आपका प्रयास क्या होगा कि आप अब एक नए जोश से एक अलग-अलग नए क्षेत्रों के अंदर फैले। पोटेंशियली, संभावित रूप से, Muddying the waters, muddying the water का मतलब क्या होता है? किसी कंडीशन को और जटिल बना देना, to make any condition more complicated for someone, for something. तो संभावित रूप से, पोटेंशियली एडवर्ब है, संभावित रूप से ये जो ऑपोजिशन है, विपक्ष है, उसके लिए और भी खतरा पैदा कर देगी, स्थितियों को और मुश्किल कर देगी। And aligning with the BJP Hindutva ideology, align with का मतलब क्या होता है? साथ चलना या फिर कहें कि, आ, मैच करना। जैसी आइडियोलॉजी हिंदुत्व को लेकर, विचारधारा को लेकर बीजेपी चल रही है, वोट लेती है, उसी आइडियोलॉजी के साथ ही आगे बढ़ सकती है, सेम प्रकार का विचारधारा अपना सकती है। इसको समझ में आ गया वोट किससे मिलते हैं, तो ऐसा हो सकता है। तो सब्जेक्ट आपका है आप, वर्ब है will try, now है वो एडवर्ब है, ठीक है। मड द वाटर्स जो होता है ये एक फ्रेज है, इसका मतलब है स्थितियों को और ज़्यादा मुश्किल कर देना। अलाइन विद है, इसका मतलब होता है अलाइन विद का कि सेम प्रकार के व्यूज रखना, सेम प्रकार के विचार रखना, ठीक है। आगे देखिए, the outcomes of Gujarat and Himachal Pradesh. अब जो रिजल्ट रहा गुजरात और हिमाचल प्रदेश का, डेमोन्स्ट्रेट, ये आउटकम्स दिखाते हैं। डेमोन्स्ट्रेट का मतलब है शो करना, ये दिखाते हैं, that conjunction है कि the BJP status as the hegemon, या फिर इसको, आ, हैगिमन भी कह सकते हैं, इसको हेजिमन भी, है जी मन, जय भी बोल सकते हैं और गै भी पढ़ सकते हैं, दोनों ही उच्चारण है इसके। इसका मतलब है प्रभाव या फिर सुप्रीम लीडर होने का गुण कह सकते हो। तो कह रहा है कि जो रिजल्ट रहे हैं वो दिखाते हैं कि बीजेपी का जो एक स्टेटस हुआ करता था सुप्रीम लीडर का, वो अनचैलेंज्ड है इंडियन पॉलिटिक्स में, वो अभी भी उसको कोई चुनौती दे नहीं पा रहा है भारत की राजनीति में। मिस्टर मोदी जो है वो ज़्यादा प्रसिद्ध हैं अपनी पार्टी से, मोर पॉपुलर हैं, और अपोजिशन जो विपक्ष है वो समर्थ नहीं है कि ऐसी पॉलिटिक्स को क्रिएट करे या ऐसे प्रोग्राम्स को क्रिएट करे जो कि चैलेंज दे सकें बीजेपी को, ठीक है। तो यहाँ पे that relative pronoun है वो प्रोग्राम्स के लिए या पॉलिटिक्स के लिए आ रहा है, इसकी वर्ब can challenge है। तो सब्जेक्ट है आउटकम्स, वर्ब है डेमोन्स्ट्रेट, सब्जेक्ट है स्टेटस, अपोस्ट्रोफी के बाद जो शब्द आता है वो नाउन होता है, अपोस्ट्रोफी जिसके साथ होता है वो भी नाउन होता है, ठीक है। तो बीजेपी भी नाउन है, स्टेटस भी नाउन है, अपोस्ट्रोफी का मतलब जीनिटिव केस है, संबंध कारक है, इसकी वर्ब है वो रिमेन्स है, और मिस्टर मोदी की वर्ब है वो इज है, मोर पॉपुलर डिग्री कंपैरेटिव है तो then का प्रयोग है, ऑपोजिशन की वर्ब is है, ठीक है। फिर कह रहा है कि while the BJP has a universal formula, तो हालाँकि वाइल जब जोड़ता है दो क्लॉजेज को जोड़ेगा, एक क्लॉज ये है, एक क्लॉज इससे पहले है, तो दोनों ही क्लॉज एक दूसरे के विपरीत होंगे, विपरीत उपवाक्य होंगे। यद्यपि बीजेपी जो है उसका एक यूनिवर्सल फॉर्मूला है, एक सार्वभौमिक सूत्र है, क्या, that is largely successful across regions, और ये वो फॉर्मूला है जो कि लार्जली मतलब सामान्य तौर पर सक्सेसफुल है, सफल है, अक्रॉस रीजन मतलब सभी क्षेत्रों में। बीजेपी के पास एक ऐसा फॉर्मूला है जो सभी क्षेत्रों के अंदर सक्सेसफुल है। फिर भी Opposition to it can sustain only, अगर इसका कोई विरोध करेगा तो वो कब चल सकता है, सस्टेन का मतलब वो कब मेंटेन हो सकता है, कब कंटिन्यू हो सकता है, कब टिका रह सकता है। तो ऑपोजिशन किसके खिलाफ है उसके लिए टू लगता है। तो इट आ रहा है बीजेपी के लिए, तो इट मतलब बीजेपी के फॉर्मूला के लिए। तो बीजेपी के जो फॉर्मूला है बीजेपी के पास जो सभी क्षेत्रों के अंदर सफल है, वो फॉर्मूला के खिलाफ बात तब हो सकती है जब स्टेट स्पेसिफिक स्ट्रेटजी हो। मतलब केवल कब चल सकता है ये, जब राज्य को लेकर कोई रणनीति बनाई जाए, राज्य विशेष में ही है, केंद्र में तो वैसे भी नहीं है। स्टेट स्पेसिफिक स्ट्रेटजी अगर होगी तो उसका ऑपोजिशन मतलब जो है वो टिक सकता है, सस्टेन हो सकता है। तो ये था सब आज के इस एडिटोरियल में, जो कि इस वीक का अंतिम एडिटोरियल था। अब हमारी मुलाकात होगी मंडे को एक नए सेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।